दोस्तों, अगर आप भी instagram पर could not refresh feed problem से परेशान है तो इस video में आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। दोस्तों, instagram पर कभी-कभी ऐप ओपन करने पर instagram could not refresh feed दिखाई देता है, इस वजह से हम instagram नहीं चला पाते हैं। तो दोस्तों ना करें, इस video से आपकी प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगी। स्टेप एक, अपडेट instagram ऐप। दोस्तों, सबसे पहले instagram ऐप को अपडेट करना है। इसके लिए आप प्ले स्टोर पर जाएं और instagram सर्च करें। इसके बाद आपको अपडेट बटन पर टैप करना है। इसके बाद आपकी instagram पर could not refresh feed problem ठीक हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो स्टेप दो, रिसेट एपीएन करें। यहाँ आपको फोन की सेटिंग्स में जाना है और SIM card and mobile networks में जाना है। यहाँ आपको अपना मोबाइल नेटवर्क सेलेक्ट करना है। इसके बाद एक्सेस पॉइंट नेम्स में जाना है। यहाँ आपको नीचे रिसेट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर टैप कर एपीएन को रिसेट कर ले। इससे आपकी Instagram could not refresh feed problem fix हो जाएगी। अगर इससे भी नहीं होती है तो स्टेप तीन, क्लियर instagram कैश करना है। इसके लिए सेटिंग्स में जाना है। यहाँ स्क्रॉल डाउन करके ऐप पर टैप करें। इसके बाद मैनेज ऐप्स में जाना है। यहाँ आपको आपके फोन में इंस्टॉल सारी ऐप्स दिख जाएगी। यहाँ instagram सर्च करें और ओपन करें। इसके बाद आपको नीचे क्लियर डाटा ऑप्शन पर टैप करना है और क्लियर कैश पर टैप करना है। इसके बाद Instagram could not refresh feed problem fix हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।